Film Review करेंगे नेल पॉलिश। आमतौर पर देखा जाए तो चाइल्ड अब्यूज को लेकर Bollywood में बहुत डीप में कम ही फिल्में बनी हैं, लेकिन नेल पॉलिश इस सब्जेक्ट को थोड़ा और बेहतर तरीके से दिखाने का काम करती है, जहां चाइल्ड अब्यूज और फिर मर्डर को एक सनकी के दिमाग और उसके शरीर को अलग-अलग बताकर कहीं ना कहीं उसके जुर्म को डिफेंड करने की कोशिश की गई है। फिल्म की शुरुआत में ही वॉइस ओवर के जरिए ये बताया जाता है कि दिमाग अपराध करता है, शरीर नहीं, और फिर इसी सोच को फिल्म में विस्तार पूर्वक दिखाने की कोशिश की गई है। फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे एक सच्चा देशभक्त जो अंडर कवर होकर देश के लिए काम कर चुका है और उसके बाद गरीब बच्चों को स्पोर्ट्स के जरिए उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है, उन्हें ट्रेनिंग देता है, ऐसे इंसान पर दो बच्चों के साथ शोषण और फिर निर्दयता से मार देने का आरोप लगता है और 36 बच्चों के मरने में उसके हाथ होने की आशंका जताई जाती है। वहीं दूसरी तरफ एक अमीर लॉयर है जो किसी लालच में इस केस को अपने हाथ में लेता है और एक जज जो इस केस में एक अहम भूमिका निभाता है। इसके अलावा एक और लॉयर है जो अपनी ईमानदारी के लिए जाना जाता है। देखा जाए तो पूरी कहानी इन्हीं चार किरदारों के इर्द गिर्द घूमती है। फिल्म का स्क्रीन प्ले बहुत अच्छा है। पूरी फिल्म के दौरान कहानी जो है वो दर्शकों को बांधे रखती है। कोर्ट रूम के सीन्स तो इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाए गए हैं, साथ में कोर्ट के बाहर भी दोनों लॉयर और इसमें अपराधी से जुड़े कुछ दृश्यों से कहानी को एंगेजिंग बनाए रखने में डायरेक्टर कामयाब रहते हैं। प्रॉब्लम है कहानी के बीच में कुछ लूप होल्स और आजकल के फिल्मों में दिखाए जा रहे क्लाइमैक्स जो हर थ्रिलर फिल्म में एक ही पॉइंट पर आकर खत्म होता है, वो है एक प्रश्न चिन्ह। पिछले कुछ समय से इस तरह के क्लाइमैक्स बनाए जाने लगे हैं जहां क्लाइमैक्स एक ऐसी जगह खत्म हो जाती है जहां से एक्चुअली वो कहानी खत्म नहीं होती बल्कि बेवजह का एक अधूरापन दर्शकों के लिए छोड़ जाती है। शुरू-शुरू में इस तरह के कंसेप्ट को देखकर लगता था चलो कुछ नया है, लेकिन अब तो हर फिल्म या web series में सेम यही तरीका अपनाया जाने लगा है कि भाई हमने तो एक कहानी दिखा दी, बाकी अब आपको जो समझना है वो समझते रहो। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है और क्या दर्शक भी इस तरह की अधूरी एंडिंग को पसंद करते हैं, या फिल्म के खत्म होने पर आपको ऐसा फील होता है कि यार पूरा टाइम बर्बाद हो गया जब पता ही नहीं चला कि आखिर असली कल्प्रिट कौन है। ऐसा भी नहीं है कि फिल्म में कल्प्रिट को छुपा के रखा जाता हो, लेकिन कहानी के सबसे आखिरी के सीन में वो कल्प्रिट कुछ ऐसा फेस एक्सप्रेशन बनाता है जिससे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि पूरी फिल्म में जो दिखाया गया है क्या वो सब वैसा नहीं है जो हमें दिखने को मिला है। इस फिल्म में भी पूरी फिल्म में सब कुछ दिखाया जाता रहा है, समझाया जाता रहा है, लेकिन बिल्कुल लास्ट में मानव कौल क्यों एक षड्यंत्रकारी जैसा फेस एक्सप्रेशन दे देते हैं और फिल्म खत्म हो जाती है। मुझे लगता है अब ज्यादा हो रहा है।
पूरी फिल्म देखने में मजा आता है, थ्रिलिंग मोमेंट्स हैं, शॉकिंग मोमेंट्स हैं, सब कुछ है। फिल्म खत्म होते होते तक एक सीधी कहानी दिखाई जाती है और screen play, camera angles, acting सब कुछ परफेक्ट होता है और हम फिल्म को एंजॉय करके सेटिस्फाई भी हो जाते हैं कि चलो बढ़िया थी फिल्म। लेकिन फिर जाते जाते कहानी को अधूरा बनाने वाला ये फंडा अब इरिटेट करता है। पहले इसका एक कारण ये होता था कि इन केस फिल्म हिट हो गई तो इस तरह के सीन से इसके अगले पार्ट को बनाने का ऑप्शन रहता है, और फिल्म नहीं चली तो ये बताया जाता है कि अरे आजकल ऑडियंस को दिमाग चलाने का मौका दिया जाता है फिल्म में। इसका एक एग्जाम्पल है स्त्री फिल्म, जहां कहानी खत्म हो जाती है, सारी कंफ्यूजन्स दूर हो जाती है, बस लास्ट के सीन में श्रद्धा कपूर फिर अजीब सा रिएक्शन देती है और दर्शकों को कंफ्यूज कर दिया जाता है कि क्या वो स्त्री श्रद्धा कपूर ही तो नहीं है, जबकि पूरी फिल्म में सारी चीजें क्लियर कर दी गई है कि कौन स्त्री थी, वो सबको क्यों उठा के ले जाती थी। मुझे लगता है फिल्म मेकर्स अपनी सुविधा के लिए फिल्म के एंड को कंफ्यूजिंग बनाते हैं, जो नहीं होना चाहिए। एक्टिंग की बात करें तो Arjun Rampal एक अमीर और एटीट्यूड से लबालब लॉयर के किरदार में बहुत अच्छे लगे हैं। उनकी भारी आवाज में कोर्टरूम वाले संवाद, जहां ओवर रूल्ड और सस्टेन्ड के बीच जिरह चलती है, वो इंप्रेस करती है। वहीं मानव कौल का काम भी बेहतरीन है, बल्कि बेहतरीन से भी बेहतर है। कारण है उनके पास अपने टैलेंट को दिखाने का भरपूर मौका था, जिस तरह का किरदार उन्हें मिला था। एक स्प्लिट पर्सनैलिटी वाला किरदार Hindi सिनेमा में कोई नया नहीं है, लेकिन मानव कौल ने बड़ी सावधानी से इस स्टीरियोटाइप कैरेक्टर से बचते हुए अपना Best Performance दिया है। ये एक ऐसा किरदार था जिसमें थोड़ी सी गलती कब उनकी एक्टिंग को आम बना देती पता ही नहीं चलता। उनका काम शानदार है। जज की भूमिका निभा रहे रजित कपूर एक ऐसे जज दिखे जो आम फिल्मों के जजेस की तरह न मजाकिया थे और ना बहुत सीरियस, ना ही लॉयर्स की बहस में फंसने वाले। ये चीज वो शुरू में ही क्लियर कर देते हैं। ये एक नए तरह के जज का किरदार था जो आम जजेस की तरह नहीं था। कहानी के लूप होल्स की बात करें तो जज की वाइफ है जो दिन रात नशे में रहती है। संवादों से केवल इतना पता चलता है कि जज अपनी बीवी से खुश भी नहीं है और उन्हें छोड़ना भी नहीं चाहते, लेकिन बाकी कुछ नहीं। उनकी वाइफ के कैरेक्टर को बहुत सीमित रखा गया। वो शराब क्यों पीती थी इसका कोई मतलब नहीं दिखाया गया। हाँ, एक छोटा सा कनेक्शन जरूर दिखाया गया है जो उसे इस केस से जोड़ता है, लेकिन उसके लिए उनके इतने सारे सीन्स की जरूरत नहीं थी। फिल्म में एक ईमानदार लॉयर भी दिखाया गया है जिसके बैकग्राउंड पर भी फोकस किया गया, यानी उसकी फैमिली, उसके बीवी बच्चे। उसकी फैमिली को तीन चार सीन्स में दिखाया गया है और हर बार मकसद यही होता था कि उस लॉयर की ईमानदारी को दिखाया जाए कि वो कितना ईमानदार व्यक्ति है। इस चीज को बताने के लिए एक फैमिली सीन इनफ था और शायद उसकी भी जरूरत नहीं पड़ती। वहीं Arjun Rampal को अपने पिता से नफरत करते दिखाया गया है, लेकिन क्यों ये बिल्कुल नहीं बताया जाए। जबकि आनंद तिवारी, जिसने ईमानदार वकील की भूमिका निभाई थी, वो Arjun Rampal को बोलता है कि मैंने सब कुछ तुम्हारे पिताजी से सीखा है। फिर भी उस पिता को फिल्म में मिस्टर इंडिया बनाकर रखा गया।
खैर, फिल्म के एक्शन सीन्स बहुत अच्छे हैं, हालांकि एक ही एक्शन सीन है लेकिन वो बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया है। बैकग्राउंड म्यूजिक एवरेज है। एक लाइन में कहूं तो ये क्लाइमेक्स वाले एक्स्ट्रा एफर्ट फिल्म में नहीं लगाए जाने चाहिए। बाकी स्क्रिप्ट अच्छी है, पावरफुल परफॉर्मेंस है, एंगेजिंग स्क्रीन प्ले है। बस कुछ किरदार जिनके बैकग्राउंड्स पर टाइम खराब करने की जरूरत नहीं थी, वहीं कुछ किरदार के बैकग्राउंड को समय दिया जाना चाहिए था। मेरी तरफ से फिल्म को 3.5 stars. Have a nice day.